Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम ग्लोबल न्यूज़ से स्टार्ट करेंगे, फिर कुछ इंडिया सेक्टर स्पेसिफिक न्यूज़ और कुछ रिजल्ट्स हैं, तो ऑब्वियसली स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में भी बात होगी आज। स्टार्ट करने से पहले दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट। एक तो Knowledge Section आज भी है, थोड़ा इंटरेस्टिंग है, डेटा सेंट्रिक है, ठीक है, तो वो ज़रूर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सेकेंड थिंग, मुंबईकर्स के लिए है specifically, we are planning an event in the mid of March, I think sixteenth March है डेट जब when we are planning a session. Session is specifically थोड़ा डिफरेंट इस बार प्लान किया है। uh, इस सेशन में थोड़ा सेशन को प्लान किया है for people who are near retirement, have retired, near financial freedom और फाइनेंशियल फ्रीडम जिनको मिल चुकी है, and how to manage their extra wealth और वो सारी चीज़ें जो हैं उसको कैसे प्लान करें, right, how to manage retirement corpus and wealth, उसके ऊपर फोकस करके एक सेशन प्लान किया है। It will be much smaller group, ठीक है, तो बहुत लिमिटेड सीट्स हैं और बहुत बार स्पेशली मुंबई, पुणे, इस सब जगह सेशंस होते हैं, बैंगलोर वगैरह में, तो बहुत ये रिक्वेस्ट आती है कि आप जो है बताते बहुत लेट हो और हमें टाइम नहीं मिलता और क्या कहते हैं we are not able to plan और फिर नहीं मिल पाते हैं। तो प्लीज़ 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 अगर आप फ्री हैं, उस टाइम अवेलेबल हैं, मुंबई में हैं, तो बुक ज़रूर कीजिएगा session, right. We will meet over a lunch and have a good session as well, ठीक है। तो लिंक जो है मैं नीचे कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, उस सेशन के बारे में ज़रूर चेक कीजिएगा, specially if you are in Mumbai और अराउंड। अब हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्लोबल न्यूज़ की। तो अगेन कुछ बहुत बड़ा नहीं था, यही चल रहा है वही कि पावल जी की स्टेटमेंट, जो जेरोमी पावल हैं, जो यूएस फेड के चेयर हैं, राइट, जो वहाँ का आरबीआई है बेसिकली, तो उनका जो चेयर है, उनके जो हेड है, आ, उनकी जो स्टेटमेंट आई है वो यही आई है थोड़ी सी कि भाई मार्च में तो इंटरेस्ट रेट्स कट जो है उन्होंने ऑलमोस्ट रूल आउट कर दिए हैं। तो मार्केट को बहुत अच्छा नहीं लगा और आपने देखा भी एक दो दिन से मार्केट थोड़ा वो रिएक्ट जो है उतना पॉजिटिवली नहीं कर रहा है। बट आज जो है मार्केट थोड़ा यूएस का फ्लैट ही रहा, नो नथिंग मेजर, ठीक है, एज सच। यूरोप जो है थोड़ा अप रहा, again no major news, nothing as such की बहुत कुछ पॉजिटिव था, कुछ रिजल्ट स्पेसिफिक बीपी वगैरह के रिजल्ट आए उसके स्पेसिफिक कुछ मूवमेंट्स थी, बट नथिंग एज सच, ठीक है। तो वही है कि एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट मिला था मुझे, market is trying to make heads and tails out of Powell statement and the latest earnings. तो उसी के ऊपर बेसिकली मार्केट के रिएक्शंस चल रहे हैं। ग्लोबल क्रूड प्राइस थोड़े से बढ़े, 79 के आसपास अभी ब्रेंट क्रूड चल रहा है। अगेन मेजरली बिकॉज ऑफ जो, जो भी इवेंट्स रहते हैं कि थोड़ा सा चीज़ें चल रही हैं कि शायद आ, क्या कहते हैं इसराइल और हमास के बीच में कुछ ट्रूस हो जाए और कुछ जो है एक तरह से सीज फायर टाइप का प्लानिंग हो रहा है, राइट। और and again again the risk again associated is US response, right, to the killing of their some troops कि वहाँ पे जो जॉर्डन में I think some of the troops died, तो वो सारी चीज़ें भी वहाँ पर एक जो एक्टिविटी है वो थोड़ी सी इस तरह से चल रही है कि न्यूज़ बेस्ड जो है उसके हिसाब से क्रूड ऑयल प्राइसेस मूव हो रहे हैं, ठीक है। और ऑब्वियसली ग्लोबल स्लो डाउन तो है ही, चाइना की मार्केट थोड़ी सी बढ़ी, अगेन वो न्यूज़ स्पेसिफिक अगेन है कि कुछ नेगेटिव न्यूज़ आती है तो बहुत गिरता है, फिर गवर्नमेंट का थोड़ा सा आता है कि हम सपोर्ट करने वाले हैं, हम ये पंप कर देंगे, ये पैसा डाल देंगे, तो वो थोड़ा पॉजिटिव हो जाता है। वैसा ही बेसिकली वहाँ पर रिएक्शन चल रहा है, ठीक है। इंडियन अगर कुछ इंडिया स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बात करें तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कल प्राइम मिनिस्टर मोदी का इंडिया एनर्जी वीक में आ, उनका I think there was a speech, और वो एनर्जी सेक्टर में गवर्नमेंट क्या सोच रही है उसमें काफ़ी ज़्यादा इंसाइट्स थी उस पर, राइट। तो ये ज़रूर आप इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्वेस्टर अगर आप स्पेशली एनर्जी सेक्टर में, और बहुत लोग हैं एनर्जी सेक्टर में, we have seen the rally, right, energy sector में, पावर सेक्टर में। तो उन्होंने एक तो दो दो चीज़ें, एक तो gas sector के ऊपर फिर से गवर्नमेंट का थोड़ा सा मुझे लग रहा है वापस रिन्यू हुआ है इंटरेस्ट। मतलब जब मैं gas sector हम तीन चार साल से, चार पाँच साल से फॉलो कर रहे हैं Stock-o-meter में, अगर आप या मॉडल पोर्टफोलियो सब्सक्राइबर हैं तो आई एम श्योर आप काफ़ी ज़्यादा हमारा नेचुरल gas sector और इन सब चीज़ों पे आपने काफ़ी वीडियोस भी देखे होंगे और हमारे काफ़ी एनालिसिस उस कंपनीज पे भी देखे होंगे। कुछ कंपनीज पोर्टफोलियो का पार्ट रही भी हैं, हैं भी अभी भी, राइट। तो उस पर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने बोली कि उन्होंने अभी फिर से ये चीज़ बोली कि भाई हमें नेचुरल गैस का शेयर हमारी जो प्राइमरी एनर्जी मिक्स में 15% करना है। और ये चीज़ जो है गवर्नमेंट आई थिंक 2019-20 में बोली थी, उसके बाद तीन चार साल इसके ऊपर कुछ बात नहीं हुई, वो शेयर बढ़ा भी नहीं, ठीक है। ऑब्वियसली कोविड वगैरह का रीजंस रहे और नेचुरल gas sector बहुत ज़्यादा, नेचुरल गैस के प्राइसेस जो बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो वो सारे रीजंस आई एम श्योर उसकी वजह से कुछ चीज़ें नहीं हुई, ठीक है। But again prime minister yesterday again reiterated it and I will tell you exactly what he said. We want to increase the share of natural gas in the primary energy mix to 15% from current 6%. Therefore, we are investing $67 billion in the next 5 to 6 years. तो ये सेट कि हम 67 बिलियन डॉलर डालने वाले हैं नेचुरल gas sector में in the next 5 to 6 years. It's very positive for companies which are in the natural gas sector, right? या फिर जिनका मतलब रॉ मटेरियल नेचुरल गैस है, राइट, जैसे मतलब कंपनी लाइक टॉरेंट पावर जो नेचुरल मतलब गैस स्पेसिफिक पावर प्लांट्स चलाते हैं, ठीक है, या company like Gujarat gas, GSPL and all the Indraprastha gas and Mahanagar gas, ये सारी चीज़ों के लिए ये काफ़ी थोड़ी पॉजिटिव फिर से गवर्नमेंट का फोकस है, फिर से ये रीइटरेट किया फाइव टू सिक्स ईयर्स का एक थोड़ा टाइमलाइन दिया है। And let's see how government reacts. Obviously after the election we will to know more about it. अच्छा, उन्होंने एक और चीज़ बोली, कि उन्होंने ये भी बताया कि भाई जो हमारा मेजरली 11 ट्रिलियन रुपीस का जो 11 लाख करोड़ रुपीस का जो हमने केपेक्स अनाउंस किया है एफ वाई ट्वेंटी फाइव का, ठीक है, ही सेड कि it will mostly flow into energy sector. तो अगेन ये न्यूज़ का अगेन एनर्जी सेक्टर वैसे ही मेरे को लग रहा है बहुत भाग गया है, ठीक है, बट ये सारी न्यूज़ और पॉजिटिव उसको टेलविंड्स देंगी, ठीक है। और एक और चीज़, from refining perspective also he has said कि we are already one of the largest refiners in the world today. Our refining capacity is around 255 million metric tons and 2030 का टारगेट दिया है उन्होंने कि इसको हम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट डबल करने वाले हैं। By 2030 we want to expand it to 450 million metric tons. तो companies which are in refining sector like obviously हमारे पीएसयूज, इंडियन ऑयल वगैरह वो सब, Reliance is also refiner, right. तो ये सारों के लिए भी ये चीज़ है कि गवर्नमेंट इज अगेन पुशिंग कि भाई रिफाइनिंग कैपेसिटी बढ़ानी है, बिकॉज गवर्नमेंट का एक्सपेक्टेशन है कि हमारा क्रूड ऑयल कंजम्पशन भी बढ़ेगा because we are a very fast growing economy, तो एनर्जी बहुत चाहिए। तो अलग-अलग चीज़ें जो हैं वो टच बेसिकली ये हुई है। तो रिफाइनिंग की बात हुई, नेचुरल gas sector की बात हुई और ओवरऑल एनर्जी सेक्टर में भी उन्होंने कहा है कि हम मेजरली पैसा डालने वाले हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट मेरे को लगता है कि न्यूज़ है फ्रॉम एनर्जी सेक्टर पर्सपेक्टिव। अब health insurance के ऊपर एक इंटरेस्टिंग न्यूज़ थी। पार्लियामेंट पैनल जो है उन्होंने कहा है कि भाई GST कम करना चाहिए हमें health insurance में, 18% GST है करंटली, तो दे हैव सजेस्टेड और थॉट प्रोसेस चल रहा है कि GST on insurance products specially health and term insurance should be reduced. तो again a positive for the insurance sector. ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर के ऑफिशियल ने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बोली फ्रॉम पीएसयू बैंक्स। उन्होंने कहा कि हमारा जो एक्सपेक्टेशन है, राइट, कि इन एफ वाई ट्वेंटी फाइव कि हमें ऑलमोस्ट 1.8 बिलियन डॉलर का डिविडेंड मिलना चाहिए पीएसयू बैंक्स के, राइट। उन्होंने कहा है कि with with the bankruptcy laws और जो है काफ़ी सारे हमने मर्जर्स वगैरह किए हैं और स्ट्रेंथन किया है अपने पीएसयू बैंक्स को, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई हमें ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्या कहते हैं 1.8 बिलियन डॉलर्स में बोला है उन्होंने नंबर, राइट। तो ऑलमोस्ट मतलब आई वुड से कितना हो गया 1.8 बिलियन डॉलर मतलब आठ और पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास, ठीक है। तो वो उनका एक्सपेक्टेशन है पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास मिला। उन्होंने कहा है कि ऑलरेडी हमारे इस फिस्कल में एफ वाई ट्वेंटी फोर में थर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड करोड़ का डिविडेंड एक्सपेक्टेड है, ठीक है। और जबकि जो ओवरऑल प्रॉफिट हुआ है पीएसयू बैंक्स को वो 98,000 करोड़ का इस एफ वाई ट्वेंटी फोर में हुआ है, तो उसमें से they are expecting that kind of dividend, ठीक है। तो अगेन पीएसयू की जो काफ़ी ज़्यादा स्टोरी चल रही है तो उसके ऊपर आई थॉट कि I will share this news also with you, right. अब हम बात करते हैं कुछ स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ की और उसमें से कुछ रिजल्ट्स की बात पहले स्टार्ट करेंगे। तो नायका का रिजल्ट आया, तो अगेन जो स्पेसिफिक स्पेशली जब हम इस तरह की कंपनीज के रिजल्ट देखते हैं जिनका प्रॉफिट ज़्यादा नहीं होता है या पर नेगेटिव रहता है, तो टॉप लाइन पे ही फोकस रहता है। टॉप लाइन अच्छा ग्रो हुआ, रेवेन्यू 22% से बढ़ा, राइट, ओवरऑल उनका, ठीक है। तो which I think was pretty good.
ठीक है, प्रॉफिट तो बढ़ा but again profit was base was very very small, आठ करोड़ का बेस था, अभी सत्रह करोड़ हुआ है, तो I am not counting that at all. EBITDA margin का एक्सपेंशन हुआ। जीएमवी की बात करें तो 29% से जीएमवी ग्रो हुआ है एंड 23% से Q on Q GMV grow हुआ है। ऑब्वियसली क्यू ऑन क्यू तो एक्सपेक्टेड था बिकॉज फेस्टिवल सीजन था ये, लाइक फेस्टिवल क्वार्टर है तो क्यू ऑन क्यू तो मेरे को लगता है कि एक्सपेक्टेड था। ईयर ऑन ईयर पे हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए इन नंबर्स पे, तो 29% का जीएमवी ग्रोथ हुआ है, राइट। और दोनों जो उनके नायका फैशन है और नायका बीपीसी डिवीजन जो है, दोनों में अच्छा खासा जीएमवी ग्रोथ, तो टॉप लाइन अच्छी ग्रो हो रही है, राइट। प्रॉफिट्स मेरे को लगता है कि अभी भी मतलब वो आठ दस करोड़ रुपए मतलब कंपनी का जो वैल्यूएशंस हैं और जिस तरह के उनके टॉप लाइन नंबर्स हैं, right, I think it is still still very very small number, right. And hopefully जो है ये चीज़ें जो है इंप्रूव होनी चाहिए और हमें इस पर मोर फोकस करना चाहिए कि वो प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ, एक जो सीरियस प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ या सीरियस पैट मार्जिन है, एबिटा मार्जिन की तरफ when basically they are planning to go. Britannia का भी रिजल्ट आया, अगेन एफएमसीजी के सारे रिजल्ट्स की तरह वो भी थोड़ा सा नेगेटिव ही था और उनके भी मेजरली फोकस यही था कि subdued rural demand and increase competition from smaller packaged food makers. तो दोनों चीज़ें ध्यान रखनी है। रूरल डिमांड तो सब बोल रहे हैं, but they are talking about competition from smaller food package makers as well, right. Overall forty percent down था जो है ब्रिटानिया का ओवरऑल अगर हम प्रॉफिट की बात करें, राइट, इस, इस क्वार्टर में, ठीक है। तो ओवरऑल थर्ड क्वार्टर थोड़ा उनके लिए चैलेंजिंग रहा, जबकि अगेन मैं कह रहा हूँ फेस्टिवल क्वार्टर था ये, तो आपको ये भी समझना है, राइट। ये फेस्टिवल क्वार्टर था, दिवाली थी इसमें, दशहरा था इसमें, राइट, एंड क्या कहते हैं इवन क्रिकेट वर्ल्ड कप था, तो इट वाज ए उस हिसाब से uh, मतलब result was I think on a negative side. Navin Fluorine also one of the part of the portfolios हमारे, तो उसका रिजल्ट आया। अगेन केमिकल सेक्टर का एक्सपेक्टेड ही है कि this quarter will also be not good, slow down in the globe and majorly अगर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनीज आई ये सब, राइट। तो सेल जो है 11% से year on year ground degrow है, एबिटा 51% से डी ग्रो है, राइट। um, सभी सेगमेंट्स में बेसिकली डी ग्रोथ है। स्पेशलिटी में 4.5% का डी ग्रोथ है, सीडीएमओ में 41% का डी ग्रोथ है। अभी मैंने Navin Fluorine पर काफ़ी डिटेल वीडियो बनाया था, आई एम श्योर आपने देखा होगा, ठीक है। नहीं देखा है तो आप Stock-o-meter सब्सक्राइबर अगर हैं तो आप उसको डिटेल में समझ सकते हैं बिजनेस क्या है, क्या स्ट्रेंथ है, राइट, और क्यों हमने उसको portfolio, one of the portfolio का पार्ट बना कर रखा है, राइट। तो ये अगेन एज आई सेड कि केमिकल सेक्टर में एक ये सेक्युलर ट्रेंड है कि ओवरऑल देयर इज अ, और इसके मल्टीपल रीजन एक तो slow down globally because they are export oriented and of course China में काफ़ी डंपिंग चल रही है। China is expanding the capacity of various chemicals very very fast, ठीक है। तो इसकी वजह से overall prices of chemicals have also reduced, ठीक है, in the global globe, overall globe में। फिर ये सब जो अपने सप्लाई चेन इश्यूज चल रहे हैं तो उसका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली एक केमिकल कंपनीज और स्लो डाउन जो है केमिकल कंपनीज के लिए सारी चीज़ें एक साथ आई हैं और it is not doing well for them. और ये लास्ट दो तीन क्वार्टर से आपने सभी केमिकल रिजल्ट्स देखे होंगे तो इसी तरह से बेसिकली चल रहे हैं।
राइट। कोटक महिंद्रा बैंक को सीसीआई बैंक का अप्रूवल मिल गया है कि they are planning to seventy percent stake of in Kotak Mahindra general insurance by Zurich insurance company को स्टेक बेचने का उनका जो प्लान है वो उनको अप्रूवल उसका मिल गया है। रिजल्ट जो आज आने वाले हैं, जो हम बेसिकली मैं बेसिकली देखने वाले हैं और पार्ट ऑफ मॉडल Portfolios हैं या भी बेसिकली क्लोजली वॉच दो रिजल्ट्स। एक तो टाटा कंज्यूमर का रिजल्ट आएगा, नेस्ले का, तो दो एफएमसीजी कंपनीज जो हम काफ़ी क्लोजली वॉच करते हैं, one is part of portfolio, one we are very closely watching. Power grid का रिजल्ट आएगा, part of portfolio as well. Lupin का रिजल्ट आएगा, not part of but again pharma perspective से इंपॉर्टेंट कंपनी है। एंड बोरोसिल रिन्यूएबल का रिजल्ट आएगा, that is also we are definitely close, और काफ़ी भागा है वो स्टॉक बीच में, ठीक है, तो वो काफ़ी हमारा क्लोजली वॉच ये सारी स्टॉक आज के हमारे रिजल्ट्स रहेंगे, ठीक है। सो दैट इज ऑल। एक लास्ट में मतलब एक और न्यूज़ थी, I don't know if you are, CRED जो है एक्वायर्ड Kuvera, तो क्रेड जो है एक ऐप है, अगर आप यूज़ करते हैं तो they have entered into wealth management और mutual fund execution space, that is very interesting, ठीक है। तो again not important from stock market perspective but overall वैसे, ठीक है। तो अब Knowledge Section की बात करते हैं, तो एक स्क्रीन बेसिकली आई शेयर। तो अगेन ये सिंपल सी एक चीज़ ही है कि Knowledge Section में जो आज है what I am planning to share is कि Tata group overall now is more than thirty lakh crore का ग्रुप। आप अगर यहाँ पर देखेंगे हमारे बिजनेस हाउसेस के जो ग्रुप का जो पेज है Investyadnya पे, राइट, तो उसकी 23 कंपनीज हैं टाटा ग्रुप के, विल टॉक अबाउट मोर, ठीक है। तो 30 लाख करोड़ का बेसिकली ये ग्रुप जो है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बन गया है, ठीक है, which is almost I think अगर हम 30 लाख करोड़ को तो बिलियन डॉलर में देखें तो 350 बिलियन डॉलर के आसपास की बात अगर हम बात करेंगे, overall group, not one company, overall group जो है 350 बिलियन डॉलर का है। मुकेश अंबानी जी की मेजरली रिलायंस उनकी सबसे बड़ी कंपनी है ऑफकोर्स, राइट, तो that is again around I think 230, 240 billion, 250 billion dollar के आसपास का ये ग्रुप है। Adani group again is almost like one third of it, तो मतलब 120, 130 बिलियन डॉलर के आसपास का अदानी ग्रुप है। तो these are the big group groups जो हैं जिनके ऊपर मल्टीपल कंपनीज लिस्टेड हैं, राइट। तो टाटा की, टाटा में सबसे बड़ी कंपनीज है। मतलब मैं एक तो ये चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि ये कितनी बड़े हैं, हम क्या हम बहुत बड़े हैं तो नहीं। तो करंट मार्केट अगर हम सबसे बड़ी कंपनी देखें, यह ग्रुप नहीं हो रहा है अगेन, तो माइक्रोसॉफ्ट सबसे बड़ी कंपनी जिसकी थ्री ट्रिलियन डॉलर की मार्केट कैप है अभी। Apple 2.9 trillion dollar, Saudi Aramco 2 trillion dollar, right. तो we are way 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 but past. मतलब अगर हम पूरा टाटा ग्रुप को भी देखें, राइट, पूरा टाटा ग्रुप को भी देखें तो maybe we are somewhere in top 25 मतलब ट्वेंटी फिफ्थ रैंक के आसपास का हमारा सबसे बड़ा ग्रुप है। Again it's not specific company, right. अगर हम सबसे बड़ी कंपनी इंडिया की तो ऑब्वियसली रिलायंस ही है, राइट। आई थिंक उसका नंबर कितना है, समवेयर uh, अगर हम देखें तो समथिंग 45, 46 है, 45, 232 बिलियन डॉलर, राइट। तो this is our biggest company which is forty fifth rank. तो क्या लगता है आपको कि हम, हमारी कंपनीज इतनी बड़ी कब होंगी, कौन सी होगी, राइट, रादर, ठीक है। कभी ना कभी आई एम श्योर कि हम अगर हम ओवरऑल यूएस की, जीडीपी देखें तो it is almost 9 times of current GDP of India, I think 8 to 9 times. तो उस हिसाब से ही अगर हम अपनी कंपनीज को देखें तो मतलब हमारी भी कंपनी शायद जो आज की वैल्यू है वो 9 टू 10 टाइम्स शायद नेक्स्ट 20-25 ईयर्स में हो सकती हैं। पॉइंट ये है कि क्या यही होंगी जो अभी टॉप पे है, तो ऑफकोर्स वो नहीं होंगी, तो डिफरेंट होगा। तो आपको क्या लगता है कि कौन सी कंपनीज हमारी आपको लगता है कि सबसे पहले ट्रिलियन, या सेक्टर बता दो, चलो कौन सी कंपनी किस सेक्टर में आपको लगता है कि सबसे पहले ट्रिलियन डॉलर कंपनी इंडिया में आएगी, ठीक है। तो सोचो और बताओ मुझे, ठीक है। और अच्छा, आप टाटा ग्रुप के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। 30 लाख करोड़ का ग्रुप हो गया ये, तो किस किस की वैल्यू कहाँ कहाँ पे है, तो ऑब्वियसली हाफ जो वैल्यू है ऑलमोस्ट वो टीसीएस से आती है, 15 लाख करोड़ की। उसके बाद टाइटन है 3 लाख, और टाइटन है Tata Motors are almost very similar. Tata Motors का बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ हुआ है अभी, तो Tata Motors is I think beat कर देगा उसको काफ़ी जल्दी, ऐसा लगता है, ठीक है। तो ये थ्री थ्री, लाख करोड़ की कंपनीज हैं, 1.8, 1.25। तो अगर हम लार्ज कैप के बारे में सोचो तो 50,000 crore plus I think 55,000 crore की companies are large cap, right. तो टाटा मो-, टाटा ग्रुप के पास ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 8 लार्ज कैप कंपनीज हैं, ठीक है। सबसे छोटी large cap company Indian Hotels is also large cap company, Trent, Tata Consumer, तो ये सारी company they have given exceptional performance. I am sure कि काफ़ी सारे पोर्टफोलियो का पार्ट भी है हमारे और आप काफ़ी क्लोजली वॉच करते हैं। आज प-, परिमल ने भी अभी इंडियन होटल कंपनी का काफ़ी अच्छा एनालिसिस किया, राइट। तो काफ़ी हम इसको स्टडी भी करते हैं, समझते भी हैं, बट मतलब the way the com-, these companies have grown, right, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है ये ग्रुप है और डेफिनेटली वन ऑफ द मतलब पाइनियर्स है हमारे काफ़ी सारी चीज़ों में, ठीक है। तो काफ़ी ये अच्छा नंबर लगा मुझे, मेरे को लगा कि we will talk about it in the knowledge section, ठीक है। और आप बाकी सारा जो बाकी जो हमारे ग्रुप्स हैं बड़े-बड़े, ठीक है, you can check them as well, right. Overall यहाँ पे इन ऑन दिस पेज, ठीक है, ये Stock-o-meter पे बिजनेस हाउसेस करके ये बेसिकली पेज है। So that is all I just wanted to talk on this knowledge section, majorly on Tata group कि कैसा बड़ा है, क्या है, क्या नहीं है, ठीक है। और बाकी आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, please do write in the comment section below. Like ज़रूर कीजिएगा वीडियो अगर अच्छा लगे तो, ठीक है। और हाँ, मुंबई कर हैं या मुंबई के आसपास रहते हैं तो ज़रूर चेक कीजिएगा वो फिर से, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सेक्शन होगा, सब मिलेंगे। Parimal will also join, of course Parimal तो रहेगा ही, ठीक है। तो Parimal and I will be there and, uh, डिस्कस करेंगे, इंटरेस्टिंग रहेंगे, लंच करेंगे साथ में और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पैसा मैनेज करने की, वेल्थ, एक स्पेशली जब एक्स्ट्रा वेल्थ होती है क्या करेंगे, क्योंकि गोल नहीं है कोई। बहुत सारे लोगों को कहते हैं सर या तो जैसे रिटायरमेंट हो गया तो मेजरली रिटायरमेंट गोल है, रेगुलर इनकम चाहिए, या फिर एक्स्ट्रा वेल्थ है तो कोई गोल नहीं है एज सच, तो उसको कैसे ग्रो करें, वो क्या क्या करें, क्या क्या डूज एंड डोंट्स के बेसिकली बारे में डिस्कस करेंगे वहाँ पे। Have a great time ahead दोस्तों, जय हिंद।